प्रॉफिट मार्जिन कितना, किस तरीके से ऑक्शन में पार्टिसिपेट कर, कितना खर्चा लग, माल किस तरह का मिल सकता है। तो welcome back to the channel दोस्तों, I hope कि आप सब लोग अच्छे होंगे, आप सब लोगों के घर वाले अच्छे होंगे इस पेंडेमिक के सिचुएशन में। तो आज मैं ये वीडियो लेके आया हूँ, आप लोगों के कुछ सबसे ज़्यादा पूछे जाने वाले सवालों का मैं जवाब देने वाला हूँ इस वीडियो में रिगार्डिंग ऑक्शन। ये वीडियो देखने के बाद आपको custom auction और दूसरे ऑक्शन के बारे में जितनी भी कन्फ्यूजन है सारी की सारी दूर हो जाएगी। बिल्कुल आसान भाषा में, देसी लैंग्वेज में मैं आपको समझाने वाला हूँ कि किस तरीके से ऑक्शन में पार्ट लेना है, कहाँ पे होता है, वगैरह वगैरह। तो बिना वेट करते हुए सीधा वीडियो में कूदते हैं और मैं आपको बताता हूँ। जो सबसे ज़्यादा आप लोगों ने सवाल पूछे हैं वो पूछा है कि भाई ये ऑक्शन होता कहाँ पे। जो मैंने लास्ट में वीडियो बनाया था ये लाइव ऑक्शन वाला, अगर आपने इसको नहीं देखा है और ये वीडियो देख रहे हैं तो पहले इस वीडियो को देख लीजिए, जहाँ पे मैंने आपको दिखाया था कि लाइव custom auction किस तरीके से होता है। तो उस वीडियो पे और उसके बाद के सारे वीडियोस पे आप लोगों ने ये कमेंट सबसे ज़्यादा किया था कि भाई ये ऑक्शन होता कहाँ पे है, आप कहाँ पे हो, कैसे हो रहा है ये ऑक्शन, कहाँ पे हो रहा है। तो सबसे पहले इस इस क्वेश्चन का मैं जवाब देने वाला हूँ। देखिए ये जो वीडियो था लाइव ऑक्शन वाला, ये वीडियो हुआ था कंटेनर डिपो तुगलकाबाद में, जो कि दिल्ली में है, ओखला में कंटेनर डिपो है बहुत बड़ा, ओखला के ठीक पीछे ICD Tughlakabad, inland container depot Tughlakabad में ये ऑक्शन हुआ था। जिन्होंने भी MSTC से अपना रजिस्ट्रेशन करा रखा था उन सब लोगों ने वहाँ पे आए थे और वहाँ पे माल इंस्पेक्शन किया था। तो ये पर्टिकुलर ऑक्शन जो हुआ था ये तुगलकाबाद में हुआ था। इसके अलावा ऑक्शन कस्टम्स के ऑक्शन दिल्ली में IGI airport पे भी होता है, और जो आपने देखा वो तो है ही। इस और कस्टम्स ऑक्शन के अलावा जो दूसरे ऑक्शन होते हैं वो अलग अलग जगहों पे चलते रहते हैं पूरे महीने पूरे साल। इंडिया के हर एक स्टेट में कई जगहों पे ऑक्शन होता है, अलग अलग चीज़ों का ऑक्शन होता है, कभी कार का ऑक्शन होता है, कभी फर्नीचर्स का ऑक्शन होता है। इंडिया के अलग अलग पार्ट में ऑक्शन चलते रहते हैं। आप इसकी जानकारी आपको जो है MSTC की वेबसाइट पे मिल जाएगी, मैं नीचे लिंक डाल दूंगा, उस लिंक पे आप क्लिक करेंगे तो सीधे के सीधे ई ऑक्शन वाले पेज पे आप लैंड कर जाएंगे, जहाँ पे आपको सारी की सारी ऑक्शन की लिस्ट दिख जाएगी जो इस टाइम पे लाइव चल रहे हैं। अब जो सेकंड क्वेश्चन आता है जो आप लोगों ने सबसे ज़्यादा पूछा है वो ये है कि ऑक्शन में पार्टिसिपेट कैसे करना है। तो ऑक्शन में पार्टिसिपेट करने का जो तरीका है वो है कि एक वेबसाइट है, सरकारी वेबसाइट mstc.gov.in, जिसमें जाना है आपको, अपना रजिस्ट्रेशन कराना है। रजिस्ट्रेशन की जो फ़ीस होती है वो होती है ग्यारह हज़ार आठ सौ रुपये, जो एक साल के लिए आपका होता है। एक साल बाद आपको दोबारा ही इतने पैसे देने दे के रजिस्ट्रेशन कराना है। तो एक बार ही आपने अपना रजिस्ट्रेशन करा लिया, लॉगिन आईडी पासवर्ड आपका जनरेट हो गया, तो दिल्ली और ऑल ओवर इंडिया में जितने ऑक्शन होते हैं उन सबकी एक तो आपके सबसे पास सबसे पहले आपके पास मेल आ जाएगी। सेकेंडली आप इन सारे ऑक्शंस को देखने का जो इंस्पेक्शन देते, अब ऑक्शन होता किस तरीके से, ऑक्शन होता इस तरीके से, जब आपने लॉगिन आईडी पासवर्ड ले लिया तो आप माल को देखने जा सकते हैं जब वो ऑक्शन चल रहा होगा। अब माल को देखने के लिए कुछ दिन डिसाइड किए जाते हैं, जो भी कंपनी अपना माल ऑक्शन कर रही है। सपोज जैसे कि हमारे केस में TKD में कॉनकोर माल ऑक्शन कर रहा था, तो कॉनकॉर एक डेट डिसाइड करती है कि भाई आप चार पाँच छः को आएंगे, इन तारीखों के बीच में आएंगे और माल देख के जाएंगे। ठीक है भाई, आप गए, आपने अपना लॉगिन आईडी पासवर्ड दिखा के अंदर चले गए माल देखने के लिए, माल देख लिया, अपना देख लिया कि नोट कर लिया कि भाई किस में क्या माल है, अपने हिसाब से अंदाज़ा लगा लिया कि इसकी कितनी बोली होनी चाहिए। अब उसके एक दिन बाद या दो दिन बाद माल, जिस दिन ये देखने वाला इंस्पेक्शन डेट ख़त्म होता है उसके एक या दो दिन बाद बोली का दिन शुरू होता है। तो बोली जो होती है वो ऑनलाइन लगती है, सेम आईडी और पासवर्ड से आपको लॉगिन करना होता है इनकी वेबसाइट पे, जो कि M S T C dot G O V dot in पे। लॉगिन करके आपको वहाँ पे बोली लगानी होती है। कस्ट जो ऑक्शन का नंबर होता है वो नंबर के थ्रू आपको उस ऑक्शन में जाना होता है। जाने के बाद वहाँ पे इंटरफेस दिखता है आपको कि कितनी बोली लग रही है, बोली आपको बढ़ानी है। बोली शुरू होती है एक रुपये से, फिर जा सकती है जहाँ तक आप बोली लगा सकते हैं। बोली लगाने का तरीका ये होता है कि सपोज़ उन्होंने डिसाइड किया है कि सुबह ग्यारह बजे बोली खुलेगी और तीन बजे बोली ख़त्म हो जाएगी। अब दो बज के उनसठ मिनट पे अगर किसी ने एक रुपये ज़्यादा की बोली लगा दी, जो आपने बोली लगा रखी है, तो वो जो ऑक्शन है वो एक्सटेंड हो जाता है, यानी बढ़ जाता है। पाँच सात मिनट के लिए, दस मिनट के लिए वो ऑक्शन बढ़ जाता है। तो दस मिनट का एक विंडो आपको मिलता है दोबारा बोली लगाने के लिए। सपोज़ आपने बोली लगाई सौ रुपये और कोई दो बज के उनचास मिनट पे आके किसी ने एक सौ एक रुपये की बोली लगा दी, तो वो अगले दस मिनट के लिए दोबारा खुल जाएगा। अगले दस मिनट के अंदर किसी ने अगर दो रुपये की बोली लगा दी तो वो दस मिनट और बढ़ जाएगा, और दस मिनट तक अगर किसी ने बोली नहीं लगाई तो वो जो लास्ट बोली है उसको वो माल अलॉट हो जाता है, उसके बकेट में वो चला जाता है। इस तरीके से ऑनलाइन बोली लगाई जाती है। MSTC में रजिस्ट्रेशन होता है, लॉगिन आईडी आपको पास लॉगिन आईडी मिलता है, उसी लॉगिन आईडी से आप माल भी देखने जाते हैं जिस दिन माल देखने का दिन डिसाइड किया जाता है, उसी लॉगिन आईडी से लॉगिन करके उन्हीं की वेबसाइट पे आपको बोली लगाना होता है। तो I hope कि आपको समझ में आ गया होगा कि रजिस्ट्रेशन का क्या प्रोसेस है और पार्टिसिपेट किस तरीके से करना है। और दोस्तों, अगर अब तक आप लोगों को ये वीडियो अच्छा लग रहा है तो आप लाइक ज़रूर कर दीजिएगा, और चैनल में पहली बार आए हैं तो सब्सक्राइब कर दीजिएगा, क्योंकि इस चैनल पर मैं import export, custom clearance, international trade, auction और बिजनेस से रिलेटेड वीडियोस लाता रहता हूँ इस तरीके की, और लाइव ऑक्शन भी आपको दिखाता रहता हूँ दिल्ली में जहाँ जहाँ लाइव ऑक्शन हो रहे हैं। अगला क्वेश्चन जो है, अगला क्वेश्चन आपका ये था कि डॉक्यूमेंट्स कौन कौन से चाहिए और किस तरीके से रजिस्ट्रेशन करना है MSTC में। देखिए, MSTC में रजिस्ट्रेशन के लिए एक मैं एक कुछ दिनों में एक वीडियो लेके आऊँगा, डिटेल वीडियो, जिसमें मैं आपको बताऊंगा कि कौन कौन से डॉक्यूमेंट चाहिए और किस तरीके से आपको MSTC में रजिस्ट्रेशन करना है और कितनी फ़ीस लगती है, फ़ीस कैसे जमा करना है, फ़ीस आपकी सही तरीके से जमा होएगी नहीं होगी, ये सारी डिटेल एक डिटेल वीडियो मैं लेके आऊँगा कुछ दिनों में। उसके अलावा अगर आप चाहते हैं कि हमसे रजिस्ट्रेशन करना तो आप नीचे दिए गए नंबर पर कॉल कर सकते हैं, नीचे दिए गए ईमेल आईडी पे ईमेल कर सकते हैं अगर आप चाहें तो, या तो मेरे को Instagram या Facebook में डायरेक्ट मैसेज भी कर सकते हैं और मेरे से डायरेक्ट बात कर सकते हैं। तो अगर आप चाहते हैं कि आप आ, इतने झमेले में ना पड़े रजिस्ट्रेशन के, जो आपको दुनिया भर के डॉक्यूमेंट्स अपलोड करने पड़ते हैं, पैसे जमा करने पड़ते हैं, तो आप हमारे थ्रू भी रजिस्ट्रेशन कर सकते हैं। अब मैंने अपनी एक टीम बना ली है डेडिकेटेड, जो अब ऑक्शन से रिलेटेड रजिस्ट्रेशन और ये जो सारी चीज़ें हैं प्रोसेस, इसमें आपको गाइड करेगी। मैं खुद भी आपको गाइड करूँगा। अगर आप चाहते हैं हमसे जुड़ना तो आप नीचे दिए गए नंबर पर कॉल कर सकते हैं और ईमेल पे ईमेल भी कर सकते हैं। इसके बाद जो आपने सबसे ज़्यादा क्वेश्चन सवाल पूछा था वो ये था कि भाई इसमें इन्वेस्टमेंट कितनी है। तो इन्वेस्टमेंट के लिए मैंने आपको बता ही दिया, जब आप रजिस्ट्रेशन करते हैं तो आपको ग्यारह हज़ार आठ सौ रुपये देना पड़ता है, एक साल के लिए आपका वैलिड हो जाता है वो। तो सबसे शुरुआती इन्वेस्टमेंट तो ग्यारह हज़ार आठ सौ रुपये की है। उसके बाद आपकी श्रद्धा है भाई आपकी, आप कितना बोली लगा सकते हैं। बोली छब्बीस, सत्ताईस, अट्ठाईस, तीस लाख रुपए तक जाती है किसी किसी आइटम की। तो बाकी तो आपकी श्रद्धा है कि आप कितनी बोली लगाना चाहते हैं, वो तो आपके ऊपर डिपेंड करता है। तो इन्वेस्टमेंट, शुरुआती इन्वेस्टमेंट जो है वो ग्यारह हज़ार आठ सौ रुपये की है, जिसको आप दे के बोली लगवा लगा सकते हैं, ऑक्शन में पार्टिसिपेट कर सकते हैं। तो ये शुरुआती इन्वेस्टमेंट है। I hope कि आपको क्लियर हो गया होगा कि शुरुआती इन्वेस्टमेंट कितनी है। उसके बाद जो आपने सबसे ज़्यादा सवाल पूछा था कि भाई वो जो जूते का कंटेनर था वो कितने में गया, वो जो आपका किचन वेयर का कंटेनर था वो कितने में गया, वो जो मिक्स आइटम का कंटेनर था वो कितने में गया। तो मैं आप लोगों को बता दूँ दोस्तों कि जो भी ऑक्शन में अलॉट होता है माल, जिसकी भी बोली फाइनल होती है, उसकी कोई डिटेल तो मेरे को तो नहीं मिली अब तक ऑक्शन में MSTC में कि ये माल जो है वो किसको अलॉट हुआ है या कितने में अलॉट हुआ है। इसकी डिटेल ये लोग नहीं बताते हैं, अब तक मेरे को नहीं मिला। अगर किसी को पता है तो नीचे बता देना, मैं जाकर देख लूँगा। मेरे को तो नहीं मिला, मैंने काफ़ी ढूंढा। एक चीज़ और बहुत ज़्यादा लोग ये पूछने लग रहे थे मेरे से कि भाई इसमें प्रॉफिट कितना है, हम पैसे कितना कमा लेंगे इससे, कितना कितना मतलब कितना पैसा कमा लेंगे, मतलब मतलब कि कूड़े के भाव में ख़रीदा और सोने के रेट में बेच दिया, ऐसा होता है क्या यहाँ पे? तो देखिए ये तो आपके ऊपर आपको डिसाइड करना है कि भाई आप कौन से माल में एक्सपर्टाइज़ है। अब अगर आपकी एक्सपर्टाइज स्क्रैप में है, अब आके वहाँ से आप जूते खरीदोगे तो थोड़ी आपके जूते को पता है क्योंकि जूतों को कहाँ बेचना है। तो प्रॉफिट मार्जिन जो है वो मैं कैसे बता सकता हूँ, वो तो यार बिजनेसमैन बताता है, जो बिजनेस करेगा, जो बिडिंग करेगा, जिसको पता है कि भाई हाँ मैं इसको कूड़े के रेट में खरीद के सोने के रेट में बेच सकता हूँ या स्क्रैप को खरीद के गला के कुछ नया आइटम बना सकता हूँ। तो वो तो प्रॉफिट मार्जिन तो उसके ऊपर डिपेंड करता है ना यार। मैं कैसे बता दूंगा कि कितना प्रॉफिट मार्जिन है। लोग तो कुछ भी खरीद के कुछ कुछ भी करके पैसा कमा लेते, तो लोग तो आलू बेच के भी कोटी खड़ी कोटी खड़ी कर देते हैं। तो अब मैं कैसे बताऊँ यार इसमें ऑक्शन में कितना प्रॉफिट मार्जिन है, और किसी को पता होगा तो वो क्यों बताएगा कि भाई वो कौन सा आइटम कितने में खरीद रहा है और कितने प्रॉफिट में बेच रहा है। तो प्रॉफिट मार्जिन तो भैया आप ही को देखना है कि आप कौन से आइटम में डील करते हैं, उस आइटम का कभी ऑक्शन होता है तो आप सस्ते में खरीदो, महंगे में बेच दो, यही आपका प्रॉफिट मार्जिन है। तो प्रॉफिट का तो आप ही को डिसाइड करना है, प्रॉफिट के बारे में मैं आपको कुछ गाइड नहीं कर सकता। तो दोस्तों ये वीडियो में आपको लोगों को पता लग गया कि जो ऑक्शन हुआ था वो, वो कहाँ पे हुआ था, मेरा वाला जो मेरा वाला जो ऑक्शन था वो कहाँ पे हुआ था, किस तरीके से ऑक्शन में पार्टिसिपेट करना है, कितना खर्चा लगता है, कौन सी वेबसाइट है, सारी चीज़ें मैंने आपको बता दी इस वीडियो में। मेरा जो वीडियो वायरल हुआ है उसमें आप लोग बहुत ज़्यादा पूछते हैं कि भाई मुझे यही बिज़नेस समझ में आ रहा है, मैं तो अब यही काम करूँगा, इसमें बहुत प्रॉफिट है, इसमें ये है, इसमें वो है। तो मेरे को जो लगता है ना भाई, फ्रैंकली बता रहा हूँ, भाई भाई वाली बातचीत है कि ऑक्शन का जो काम है ना custom auction और दूसरे वाले ऑक्शन। अब ऑक्शन में माल किस तरह का मिल सकता है आपको मैं बताता हूँ, एक आइडिया, मोटा मोटा आइडिया आइडिया देने की कोशिश करता हूँ। custom auction हो गया, custom auction के अलावा जो दूसरे जनरल ऑक्शन हो गए। custom auction में आपको एक बार के लिए नया माल मिल जाएगा। custom auction में माल मिलता कौन सा है? custom auction में माल वो वाला मिलता है जो माल सीज़ हुआ है, जो किसी कारण से रुक गया है, जिसको क्लेम नहीं किया गया, जिसको डिटेन कर दिया गया है, या जिसमें बहुत ज़्यादा डिटेंशन डैमेज लग गया था तो इम्पोर्टर उसको क्लेम नहीं कर पाया, तो वो जनरली नया आइटम होता है, क्योंकि नया आइटम ही आप इंपोर्ट कर सकते हैं। इंडिया में सेकेंड हैंड आइटम इंपोर्ट कर ही नहीं सकते, तो लोग नया आइटम ही इंपोर्ट करते हैं। सेकेंड हैंड आइटम में सिर्फ मशीनरी इंपोर्ट करते हैं, तो मशीनरी में तो खैर कमी होता है, टिकट डिपोर्ट में तो कमी होता है। तो नया आइटम आपको custom auction में मिल सकता है। अब आप मेरे से पूछते हैं कि भाई जूते का कंटेनर कब मिलेगा, या इसका कंटेनर कब मिलेगा, या उसका कंटेनर कब मिलेगा। भाई मेरे को कैसे पता होगा कि कौन सा कंटेनर कोई इंपोर्ट करेगा, कब करेगा, और इंपोर्ट करेगा तो वो फंस जाएगा, ये कोई बता सकता है? मेरे को एक बात बताओ, ये कोई बता सकता है? अब मेरे से पूछते हो कि भाई जूते का कंटेनर अगली बारी कब आएगा, या मिक्स आइटम का कंटेनर अगली बारी कब आएगा। यार मेरे को कैसे पता होगा? कोई इंपोर्ट करेगा, इंपोर्ट करके वो चीज़ अटकेगी तो वो ऑक्शन में आ जाएगा। मुझे कोई बोल के इंपोर्ट थोड़ी करेगा कि भाई मैं ये या कोई कोई सीज़न थोड़ी होता है जूते का आइटम इंपोर्ट करने का, या मिक्स आइटम आइटम इंपोर्ट करने का, या चप्पल इंपोर्ट करने का, या मशीनरी इंपोर्ट करने का, या क्रॉकरी इंपोर्ट करने का, कोई सीज़न तो होता नहीं है। जिसको जहाँ पे रिक्वायरमेंट होती है इंपोर्ट करता है, इनकेस वो चीज़ें फुलफिल नहीं कर पाता, सारी डॉक्यूमेंट वगैरह प्रोवाइड नहीं करा पाता, तो चीज़ अटक जाती है, फिर ऑक्शन में आ जाती है। तो <laughs> ये मोटा मोटा हिसाब है custom auction का। इसके अलावा जो दूसरे ऑक्शन होते हैं उसमें देखो कौन सा आइटम मिलते हैं। custom auction को साइड करते हैं इस टाइम पे। दूसरा आइटम, दूसरे ऑक्शन में क्या होता है कि अब बड़ी बड़ी फैक्ट्रीज़ होती हैं इंडिया में, बड़ी बड़ी फैक्ट्रीज़ में मशीन लगी होती है, बहुत सारी चीज़ें बनती हैं, बहुत सारा वहाँ पे स्क्रैप निकलता है, मेटल आइटम से मैन्युफैक्चरिंग होती है। तो एक तो हो गया वो जो आपका स्क्रैप निकल गया, वो हो गया, वो आपका ऑक्शन में आता है। अब भाई इतने बड़े बड़ी फैक्ट्रीज़ हैं, अब इतना सारा माल निकला है, चार टन, दस टन, बीस टन स्क्रैप निकला है वहाँ से, copper scrap, aluminium scrap, iron scrap. तो वो ऐसा तो है नहीं कि कंपनी वाला किसी कबाड़ी वाले को बुलाएगा कि भाई देख लो यार कितने रुपए तोल के मेरे को दे दो, ऐसा तो है नहीं। तो जो दूसरे ऑप्शन होते हैं उसमें एक तो स्क्रैप का बहुत ज़्यादा मार्जिन है आपके लिए। जो बंदे स्क्रैप में डील करते हैं वो तो आँख बंद करके अपना MSTC में रजिस्ट्रेशन करा लो और मोटा प्रॉफिट कमाओ। मैं तो कहता हूँ मोटा प्रॉफिट होगा आप में इसको, इसमें आपको, क्योंकि इसके बारे में एक तो लोगों को पता नहीं है, आपको हमारी वीडियोस के थ्रू पता लग रहा है, तो जाके रजिस्ट्रेशन करो और स्क्रैप में डील करते हो तो मोटा पैसा कमाओ भाई। बिडिंग करो अपने हिसाब से, अपना माल देख के आओ, अपने हिसाब से बिडिंग करो और ले जाओ। एक तो हो गया स्क्रैप का। अब दूसरा क्या होता है, अब बड़ी बड़ी कंपनीज़ में मशीनरी भी यूज़ होती है, बहुत बड़ी बड़ी मशीनरीज होता है। हर मशीनरी की एक एज होती है कि भाई ये मशीन इतने साल तक चलेगी, दस साल या पंद्रह साल या बीस साल। अब उस पंद्रह साल बीस साल चलने के बाद अब वो कबाड़ी वाले को फिर से तो बुलाएगा नहीं कि भाई इतनी बड़ी मशीन है, वो तोलेगा कैसे कबाड़ी वाला। तो इसके लिए वो फिर जो ये मशीनरी वगैरह है इसको ये डाल देते हैं ऑक्शन में। फिर जाओ आप देखो, मशीनरी में डील करते हो, मशीन को आप क्या पता जो ऑक्शन में जाता है वो मशीन को लेके आओ, अगर आपको चाहिए तो आप अपनी फैक्ट्री में लगाओ उसको दोबारा थोड़ा जोड़ तोड़ के, या अगर आप उसको काट के स्क्रैप में बेचना चाहते हो तो वो तो आपके ऊपर है। तो देखो कस्टम्स के अलावा जो सबसे ज़्यादा स्कोप है ऑक्शन में पार्टिसिपेट करने का, वो है जो लोग स्क्रैप में डील करते हैं, या जो लोग सेकेंड हैंड गुड्स में डील करते हैं, या जो जो लोग इस तरह की चीज़ों में डील करते हैं ना, उनके लिए बहुत ज़्यादा स्कोप है ऑक्शन में। एक भाई भाई वाली बातचीत है भाई, अगर आप कुछ काम कर रहे हो, अगर आपके पास पैसा नहीं है ना इस टाइम पे, तो ऑक्शन में मत आओ। पहले देखो कि ऑक्शन किस तरीके से होता है। मैं वीडियोस लाता रहूँगा आपके लिए, लाइव ऑक्शंस के वीडियोस लाता रहूँगा, जाके मैं आप लोगों को माल दिखाने वाला हूँ कि किस तरीके से कौन सा माल किस टाइम पे बिक रहा है, क्या कंडीशन है माल की। और मैं अपने चैनल पर दूसरे लोगों को भी लेके आऊँगा जो लोग इस टाइम पे ऑक्शन में पार्टिसिपेट कर रहे हैं नए नए, क्या क्या एक्सपीरियंस रहा वो भी मैं आगे आप लोगों के साथ शेयर करूँगा। तो आप लोग अगर सीधा you know भेड़ चाल भेड़ चाल में अगर आप सीधा कूद जाओगे ना ऑक्शन में, क्योंकि मैं भी वीडियोस बना रहा हूँ, कोई और भी वीडियोस बना रहे हैं, रजिस्ट्रेशन भी आपके लिए ईजी हो गया है, तो पैसा इस टाइम पे मत खर्चा करो, पहले देखो सीखो चीज़ों को किस तरीके से होता है। भेड़ चाल में सीधा मत कूद जाओ, क्योंकि ग्यारह हज़ार आठ सौ रुपये आप साल के दोगे, आपको कुछ खरीद भी नहीं पाओगे, तो आपका तो बस ग्यारह हज़ार सात सौ रुपये plus time plus energy waste हो गया ना। तो ऑक्शन में पार्टिसिपेट करो। मैं, मैं यार मैं अपने पैसे क्यों मारूंगा, मैं तो मना कर रहा हूँ, इसीलिए मना कर रहा हूँ कि पहले देखो चीज़ों को किस तरीके से होता है। हाँ, अगर आप ऑलरेडी आपका बिजनेस सेटअप है और चाहते हैं कि एक नया बिजनेस शुरू करना है, आपके पास कैपिटल है, ऑलरेडी पैसा है, या आप स्क्रैप में डील करते हैं, तो यार आंख बंद करके मेरे नंबर पर कॉल करो, मैं आपका रजिस्ट्रेशन करा के दूंगा। जो भी अपना छोटा सा थोड़ा बहुत चार्ज होगा वो आप चार्ज मेरे को दे देना, प्लस आपकी मेरी गाइडेंस तो पूरी रहेगी और हमारी टीम की पूरी गाइडेंस रहेगी आपके पास। तो I hope कि आप लोगों को समझ में आ गया कि इस वीडियो में मैं क्या कहना चाह रहा था आपको, और आपके जितनी भी डाउट थे ऑक्शन को लेके, custom auction को लेके, दूसरे ऑक्शन को लेके, कहाँ पे होता है, टीकेडी में होता है, दिल्ली में अलग अलग जगह पे अलग अलग टाइम पे ऑक्शन होते रहते हैं। क्या इन्वेस्टमेंट है, ग्यारह हज़ार आठ सौ रुपये की शुरुआती इन्वेस्टमेंट है, जिसको जिसके थ्रू आपको रजिस्ट्रेशन करना है और आईडी पासवर्ड जनरेट करना है। आईडी पासवर्ड के थ्रू आप फिर फर्दर बोली लगा सकते हैं, जो कि बोली कुछ भी हो सकती है, दो सौ रुपये से लेके बीस लाख रुपए तक की, दो करोड़ रुपए तक की बोली, वो आपके ऊपर है। ये हो गया आपका इन्वेस्टमेंट। अब रजिस्ट्रेशन कहाँ पे होता है? रजिस्ट्रेशन होता है एमएसटीसी में, M S T C dot G O V dot in पे, नीचे लिंक आपको मिल ही जाएगा, यहाँ से एम एस टी ये रजिस्ट्रेशन होता है। डॉक्यूमेंटेशन का प्रोसेस मैं आगे एक वीडियो लाने वाला हूँ, आपको प्रॉपर बताने वाला हूँ कि किस तरीके से आप खुद से रजिस्ट्रेशन कर सकते हैं, डॉक्यूमेंट्स अपलोड कर सकते हैं, पूरा प्रोसेस, या आप हमको कॉल करके हमारे थ्रू रजिस्ट्रेशन करा सकते हैं। चौथा, प्रॉफिट मार्जिन कितना है? प्रॉफिट मार्जिन का मेरे को कोई आइडिया नहीं भाई, स्क्रैप कोई कितने में खरीदता है, जिसको स्क्रैप का पता है वो स्क्रैप लेके जाता है कूड़े के रेट में, फिर उसको रिसाइकल करके सोने के रेट में बेच देता है। तो प्रॉफिट मार्जिन का मेरे को भाई कोई आइडिया नहीं है, वो तो आपको डिसाइड करना पड़ेगा। आपको जो भी जिस आइटम में आपकी एक्सपर्टाइज है, जिस आइटम में आप ऑलरेडी बिजनेस कर रहे हो, वो आइटम कभी आ जाता है ऑक्शन में, आप सस्ते में उसको ले जाते हो तो बहुत मोटा प्रॉफिट है। अगर आप स्क्रैप में डील मतलब उस आइटम में डील नहीं करते, आपने मोटा पैसे में उठा लिया माल को, बेच ही नहीं पाए, तो आपका लॉस है। तो एंड प्रॉफिट का तो मैं नहीं बता सकता।
किस किन लोगों को ऑक्शन में पार्ट लेना चाहिए? अभी के अभी नया नया ये मार्केट खुला है, हम लोगों ने दो चार यूट्यूबर ने मिलकर ये मार्केट बनाया है ऑक्शन वाला। तो जिन लोगों का ऑलरेडी बिजनेस है, जिसके पास पैसा है ऑलरेडी, जो चाहते हैं कि दूसरा कोई बिजनेस ट्राई करे, एक बार लगा के देखें पैसा कि भाई क्योंकि प्रॉफिट तो है ही इसमें, मुझे पता है। या जिन लोगों का स्क्रैप का बिजनेस है वो आँख बंद करके इस ऑक्शन में पार्टिसिपेट कर सकते हैं। ग्यारह हज़ार आठ सौ रुपये उनके लिए कोई बहुत बड़ी बात नहीं है, साल भर के लिए आपका वैलिड है। साल भर में दिल्ली में और पूरे ऑल ओवर इंडिया में हर महीने कहीं ना कहीं चार पाँच ऑक्शन तो चलते ही रहते हैं। दिल्ली में ही हर महीने चार पाँच ऑक्शन चलते रहते हैं। तो ये पूरा का पूरा वीडियो था। अगर आप लोगों को अब तक सही लगा है तो आप लाइक ज़रूर करके जाना, चैनल में पहली बार नहीं सब्सक्राइब कर देना। आ, अगले वीडियो में मिलता हूँ। अगले वीडियो में आपको बताने वाला हूँ कि रजिस्ट्रेशन का क्या प्रोसेस है और लाइव बिडिंग भी मैं आपको दिखाने वाला हूँ, तो सब्सक्राइब करना मत भूलना। तो मिलते हैं अगले वीडियो में दोस्तों। Thank you so much. जय हिंद, जय भारत।